हलो एवरीवन तो आज इस वीडियो में आपके साथ में बच्चिवी चीजों से आप आइसक्रीप कैसे रैडि कर सकते हैं वह तो मैं आपको बताने वाली हूँ बहुत ही इजी से वे मैं आपको में बताऊंगी चली वीडियो स्टाट करते हैं तो इसके लिए पर आधा लेट को बहुत ज़्यादा दूद्ध पकाना है इसे आपको आधा करना है फटामर से बन जाता है बहुत ज़्यादा टाइम नहीं लगता है जैसे एक बॉइल आएगा हमने जो कस्टर पड़ो घोल के रखा वह इसमें एड कर देंगे और इसे 2-3 मिर्ट तक हम कुप करेंगे जब अच्छे से गाड़ा हो जाए कस्टर पड़ो जैसी आप डालेंगे यह गाड़ा होने स्टार्ट हो जाता है उसके बाद 2-3 मिर्ट तक आप इसको कुप करने आपको तक हम आइस्क्रीम जमाया तो उसमें अच्छे से सेट हो जाए अब यहां पर मैंने छीनी आइड कर दिय है तो आधा लीटर दूत में एक पॉचीनी का यूज करना आपको सिंपल से मेजरमेंट है बहुत ही आसानी से बन जाता है इसका फ्रेम बंद करती है और जैसी ठंडा हो गया एक बावल में इसे निकाल लिया है और इसे मैं फ्रीज में रख दूंगी फ्रीजर में नहीं र यहां पर मैंने केक बनाया था तो उसके कुछ क्रीम बचे हुए विपिंग क्रीम अगर आपके पस विपिंग क्रीम नहीं है तो आप यहां पर मलाई कर सकते हैं तो एक कटोरी आप यहां पर मलाई यूज करेंगे अची विपिंग क्रीम कर यूज कर रही हूं मैं तो थोड बाड करकर डाल रहे हैं तो आप एंपे विपिंग क्रिम को यूजा कर सकते हैं मी पिंग क्रिम दालने प्वाद अच्छे से बीट करना है और अगर आप मलाई को हैं तो गूंत अच्छे करना उसको यहां से अब आफ देह ऊश्stat इसमें ऐस क्रिस्टल हो गया है तो मतलब यह प्रोसेस जमने का स्टार्टान हो गया था इसमें दूने हैं में इस ऐइर टाइट क़ें से ट्रांस्फर कर लें तो दो कंटेनर में तो पुरी रात के लिए से ट्रांस्फर में रत दिया था तो बस यह दी कि मैंने इसे ट्राइड है निकाल लिया है बहुत ही अच्छी आईस्क्रीम अमारी रेड़ी हुए थी और बहुती जल्दी बन भी जाता आप घूमते फिरते घर का काम करते विए इसे रेडी कर सकते हैं तो इसे बना कर जरू ट्राइ करें आप मुझे बताएं कॉमेंट में कि आपको रेस्पी कैसी लगी तो मिलते हैं नेक्स वीडियो में तब तक लिए बाबाई